हेलो दोस्तों, नमस्कार जी। ये खूबसूरत टाइल्स आप लोग देख रहे हैं, देखो अभी फ़िलहाल के लिए। तो इसका कितना खर्चा होता है आज मैं आपको बताता हूँ। जो कोई भी अपना घर में इस तरह से एक ब्लैक ग्रेनाइट लगाना चाहते हैं, बड़ी ख्वाहिश से लगाते हैं लोग, और ग्रेनाइट के शॉप में जाकर चुन चुन को लाते हैं, उसके अंदर कोई स्क्रैच तो नहीं है या फिर कोई दाग नहीं है, वो सब देख के लाते हैं। बट इसका मेंटेनेंस भी बहुत है। जब हम बिठाते देखो, बिठाने के बाद इसको हमेशा क्लीन करते रहना पड़ता है, नहीं तो पूरा धूल धूल हो जाता है, तो पूरा लुक चले जाता। एंड बहुत सारे टाइप में स्टेप्स रहते हैं। एक रहता है डबल मोल्डेड वाला स्टेप्स, मतलब ये जो नीचे का पट्टी देख रहे हैं, ये डबल मोल्डिंग की है सो रहता है, ओके फुल। उस टाइप में भी एक ग्रेनाइट रहता है। अलग अलग तरीके से डिपेंड रहता है, आपको जैसा चाहिए वैसा। बट कारीगर का खर्चा कितना होता है, एक स्टेप को कितना खर्चा, आज का हमारा वही टॉपिक है, एक टप्पा बनाने में कितना पैसा लगता है। चलिएगा आज मैं आपका डाउट क्लियर करता हूँ। ये जो स्टेप्स है देखो, ये देख रहे हैं ना, ये छः इंच हाइट पे है, राइज़र छः इंच है, और ये थ्रेड टप्पा जो है ना एक फीट का टप्पा है। हेलो।
ಅವ್ರಿಗೆ ಮೊನ್ನೆ ಹತ್ಮಣಿ ಮಾತಾಡಿದೆ ನಿಮಗೆ ಅದಿಂದಿನಾನೆ.
हेलो।
ಹಾ ಹಲೋ ಬತ್ತ.
हाँ सर हेड। तो कई लोगों का एक ख्वाहिश रहता है ऐसा खूबसूरत स्टेप अपना घर में भी रहना बोल के। चलेगा, आज मैं इस वीडियो में आपको खर्चे की बात कर, करता हूँ। ये जो स्टेप का साइज़ है तीन फुट छः इंच का एक स्टेप है। मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत कुछ एक टेस्टिंग किया हूँ, टेस्टिंग या फिर आ, पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। तो मैं इस्तेमाल क्या करा, वो घड़ी डजन के जैसे पहले क्या करा, इसके ऊपर ना यहाँ पे अपन granite, black granite, Z black granite use करें, और ऊपर जो है ना गैलेक्सी वाला ग्रेनाइट यूज़ करें, मतलब वो रात को चमकता है। तो कौन सा अच्छा लगा मेरे को एक थोड़ा सा डाउट आ रहा था। तो उसके बाद ये दिन में अच्छा लगता वो रात को अच्छा लगता, ऐसा दोनों का एक अलग-अलग पैटर्न हो या फिर फंक्शन है, दोनों का अलग-अलग फंक्शन है। ये दिन में अच्छा लगता, रात में भी ठीक ठाक ही लगता। वो जो है रात को एकदम चमकता है, शाइनिंग होता है, उसमें एक चमक ही अलग रहता। तो ये जो टप्पा देख रहे हैं ना, तीन फुट छः इंच का है, और स्टेप विथ लेबर चार्ज, ये राइज़र छः इंच का है, ये, ये जो है एक फीट का है। एंड थिकनेस जो है ना, और, और एक चीज़, ये जो जिगजैग स्टेप्स बनाना है बोले तो एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ता। सेंटरिंग डालते समय जितना हो सके उतना पतला डालो। ये बिग बिग मिस्टेक्स भी मैं बताता हूँ, ऊपर चढ़ के कितना मोटा आया बोल को आपको मालूम हो जाता। और ये स्कर्टिंग भी बहुत एक्सपर्ट चाहिए कटिंग करने के लिए। अगर आपको ये जॉइंट नहीं दिखना बोले तो, तो अच्छा सा साफ कटिंग करना पड़ता है। वो डिपेंड रहता है लेबर के ऊपर डिपेंड रहता, उन्होंने जैसा चाहे वैसा। ठीक है दोस्तों, अब देखिएगा पर फ्लोर में आ, ये पर फ्लोर एक फ्लोर में बीस टप्पे हैं। लेबर चार्ज था पाँच सौ छः सौ रुपये लेते, सिंपल एकदम बेसिक सिंपल वाले स्टेप्स है। और ये फुल मोल्ड है, फुल फुल मोल्ड है समझो, फुल मोल्डेड वाला। और तीन साढ़े तीन फुट बाई एक फीट मतलब बीस स्टेप है, साढ़े तीन इंटू दो बोले तो सत्तर फीट होता, सत्तर फीट। और ये वाला ये इसको भी एक एक फीट पकड़ लीजिए। सो लगभग हमको सौ फीट ग्रेनाइट चाहिए, सौ फीट ग्रेनाइट। और सौ फीट के हिसाब से नहीं लाना कभी भी, टप्पे के हिसाब से लाना। ऐसे साढ़े तीन फुट ऐसे एक फीट है बोले तो वो विड्थ उसके हिसाब से लाना पड़ता। वेस्टेज ज़्यादा तो जो वेस्ट होता वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, स्कर्टिंग में यूज़ कर सकते हैं, उसके हिसाब से लाना कभी भी लाना है बोले तो। आप स्क्वायर फीट के हिसाब से लाए समझो और कम पड़ता, हंड्रेड परसेंट कम पड़ता वो, ठीक है। तो one seventy rupees per square feet के हिसाब से ये वाला ग्रेनाइट मैं लाया हूँ। कभी एक सौ साठ दिए, कभी एक सौ पैंसठ दिए, डिपेंड रहता। तो बहुत झंझट हो गया था इसके चक्कर में। और ये जो है चार बॉक्स में टाइल्स लाया था कुल मिलाकर। सो देखिएगा ग्रेनाइट जो है सत्रह हज़ार रुपये का लाया हूँ। टाइल्स के राइज़र जो है ना ये छः सौ साठ रुपये बॉक्स थे, तो पच्चीस सौ साठ रुपये इसका खर्चा हुआ। लेबर चार्ज एक टप्पे को छः सौ रुपये पकड़ लिए, छः सौ साढ़े सात सौ सात सौ तक। स्कर्टिंग का फिर अलग से बोला है उन्होंने। सो बारह हज़ार रुपये लेबर चार्ज, बारह से पंद्रह हज़ार हुआ। सो कुल मिलाकर देखिएगा इकतीस हज़ार से लेके पैंतीस हज़ार रुपये का खर्चा यहाँ पर जो है ना लेबर चार्ज टोटल खर्चा हुआ है इस स्टेप्स का ग्रेनाइट पकड़ के इतना खर्चा आता है देखिएगा। तो इस तरह से आप स्टेप्स बनाना बोले तो एक टप्पे को इतना खर्च आता। और जो माल सेंटरिंग वाले रहते थे वो भी पर स्टेप पाँच सौ पाँच सौ के हिसाब से लेते हैं, उसका भी अलग ही रेट रहता। तो लगभग सत्तर हज़ार का खर्चा है पूरा ग्रेनाइट, फुल ग्रेनाइट वर्क का बोल रहा हूँ मैं। और लेबर चार्ज पूरा सेंटरिंग माल मटेरियल मिला के बोले तो भी एक स्टेप को हज़ार रुपये का खर्चा आता। सो सत्तर हज़ार और वो चालीस चालीस हज़ार, सो लगभग डेढ़ लाख रुपए जो है सिर्फ ये स्टेप्स में चले गया। लोहे की बात करो, सीमेंट, रेत, लेबर चार्ज, वो सब बात करें तो। और अभी नेक्स्ट यहाँ पर हैंड रेलिंग बिठाना पड़ता, वो फाइनल स्टेप है। हैंड रेलिंग के बाद और कुछ खर्च नहीं आता, लफम लगाने का, पेंट लगाने का, ये दो खर्च है समझो। और वो हैंड रेलिंग भी अलग अलग, एस एस का अलग है, स्टील का अलग है, सबका अलग अलग प्राइस रहता है। तो यही था इस वीडियो में। एंड मैं आपको एक बार ऊपर लेके चलता हूँ किस तरह से दिखाई दे रहा है बोल के, सो that आपको भी एक आइडिया मिल जाता है। तो देखिएगा नज़दीक से आप लोग देखिए तो इस तरह से दिखाई देगा, काफ़ी खूबसूरत, ब्यूटीफुल, मुझे भी पसंद आया। अब बाकी का आपके ऊपर। ये जो गैलेक्सी वाला देख रहे देखो, ऐसा चमकता, वो चमक दिख रहा देखो आप लोगों को, हल्का हल्का चमक, रात को और चमकता, अब इतना ही चमकता रहा, रात को और चमकता। ये छींटे छींटे दिखते, डे टाइम में उतना खास नहीं लगता, वो छींटे छींटे दिखते, छींटे छींटे।
मगर रात को एकदम झकास ब्यूटीफुल, बट एकदम ब्लैक नहीं है, वो चुन को लाना पड़ता है आप लोगों को। ये पूरा क्लीन करा बोल को अच्छा दिख रहा था, ये डस्टी डस्टी दिख रहा है। अगर मैं इसको क्लीन करा तो एकदम इस तरह से चमकते समझो, उतने कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं, ऐसा चमकता है। इधर भी देखिएगा छींटे छींटे दिख रहे देखो। ये पूरा घर में अपन इस्तेमाल करें इस तरह का। तो ये देखिएगा सेंटरिंग वालों की गलती हो या फिर ग्रेनाइट कटिंग में थोड़ा बहुत कुछ अगर आप कंजूसी करें ग्रेनाइट में तो ये कितना मोटा आया देखो। वो थोड़ा सा मेरा ही मिस्टेक हो गया था, मैं एडजस्टमेंट करो बोल के बोला था, वो यहाँ पे आने के बाद उतना मोटा हो गया। कहाँ चार इंच, कहाँ छः इंच, कहाँ है आठ आठ इंच। बट ऐसा मोटा मोटा होते हैं तो इसको थोड़ा सा बहुत ही केयरफुली करना पड़ता है ये वाला ग्रेनाइट वर्क। पूरा ऊपर तक लगा है देखो, अच्छा दिख रहा है। अगर आप इसके अंदर लाइटिंग भी डाले बोले तो और भी खूबसूरत दिखता। ठीक है, धन्यवाद।